वाटर टैक्स यानी कि जल का टैक्स आप स्वयं ही घर बैठे ऑनलाइन कैसे पे करेंगे, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है इमरान, आप देख रहे हैं Digital Samadhan चैनल। इसी प्रकार की जानकारी प्राप्त करने के लिए चैनल पर पहली बार है तो चैनल को भी सब्सक्राइब एवं फॉलो जरूर करें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर यदि आप मध्य प्रदेश के रहने वाले हैं तो मध्य प्रदेश का वाटर टैक्स आप कैसे पे करेंगे, तो इसके लिए सबसे पहले आपको इस वेबसाइट पर जाना है। इसका लिंक मैं आपको नीचे इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। इस वेबसाइट में आने के बाद आपको क्विक सर्विस पर क्लिक करना है। वाटर टैक्स अगर यदि आपको पे करना है तो water bill payment पर आप क्लिक करेंगे। यूबीएल नेम में आप अपना नगर निगम जोन का चयन कर लेंगे। मैं यहाँ पर जबलपुर का चयन करता हूँ। आपको यहाँ पर आपका वाटर टैक्स आईडी नंबर दर्ज करना है। यह आपके टैक्स की स्लिप में दर्ज होती है। आपको आपके वाटर टैक्स के बिल में कंज्यूमर नंबर पर यह आईडी नंबर मिल जाएगा। वही कंज्यूमर नंबर आपको यहाँ पर दर्ज करना है। इसके बाद सर्च पर क्लिक करेंगे। नीचे जिस किसी के भी नाम का यह वाटर टैक्स है तो उस ऑनर का नाम यहाँ पर शो हो जाएगा। तो आप यहाँ पर यह वेरीफाइड कर सकते हैं कि आपने जो आईडी डाली है वह सही है या नहीं। आप अपने वाटर टैक्स की स्लिप से इसे मिला लेंगे। इसके बाद नाम के ऊपर क्लिक करेंगे। कुछ सेकंड का आपको वेट करना है। अब यहाँ पर वाटर टैक्स की सारी जानकारी आ चुकी है, जैसे कि consumer ID, name, city, postal area, pin code. आपको नीचे आना है। यहाँ पर आपको टोटल अमाउंट भी शो हो रहा है कि कितने का आपको टैक्स अभी पे करना है। जो भी अमाउंट आपको यहाँ पर शो हो रहा है और कितना अमाउंट आप यहाँ पे करना चाहते हैं उस अमाउंट का आप यहाँ दर्ज कर सकते हैं। आप चाहे तो एक्स्ट्रा अमाउंट भी पे कर सकते हैं और आप यहाँ चाहे तो मिनिमम अमाउंट भी यहाँ पे कर सकते हैं। लेकिन याद रखें, जो भी अमाउंट आप यहाँ पर बकाया छोड़ेंगे तो आपका जो नेक्स्ट टैक्स आएगा उस टैक्स में ये बकाया राशि भी शो हो जाएगी, प्लस उसका कुछ इंटरेस्ट या फिर पेनल्टी चार्ज भी आपको वहां पर पे करना होगा। अगर पूरा ही बिल पे करना चाहते हैं तो जो अमाउंट आपको यहाँ शो हो रहा है सेम अमाउंट आप यहाँ पर दर्ज कर देंगे। मोबाइल नंबर आप यहाँ पर कस्टमर का दर्ज कर देंगे। ईमेल आईडी अगर यदि हो तो दर्ज कर देंगे। अब ऑनलाइन टैक्स को पे करने के लिए पे ऑनलाइन पर आप क्लिक करेंगे। अब नेक्स्ट पेज में आपको ट्रांजैक्शन आईडी और अमाउंट शो हो रहा है। आप इस ट्रांजैक्शन आईडी को कहीं नोट कर सकते हैं या फिर आप इसका फोटो ले सकते हैं। वो इसलिए अगर यदि पेमेंट करते वक्त आपका पेमेंट फेल्ड हो जाता है तो आप इस ट्रांजैक्शन आईडी की मदद से अपने इस बिल को फाइंड कर पाएंगे। इसके बाद कंफर्म एंड प्रोसीड पेमेंट पर क्लिक करेंगे। टर्म एंड कंडीशन के बॉक्स को टिक करेंगे। किस माध्यम से पेमेंट करना चाहते हैं उसका चयन कर लेंगे। Internet banking, credit card, debit card या फिर यूपीआई या फ्री रिचार्ज। यूपीआई से करना चाहते हैं तो आपको आपका यहाँ पर यूपीआई नंबर दर्ज करना होगा। जो भी नीचे कैप्चर कोड दिया है इस बॉक्स में दर्ज करेंगे। नीचे अमाउंट शो हो रहा है, कंप्लीट पेमेंट ऑन फोन पर क्लिक करेंगे। अब आपके मोबाइल पर जो भी आपने यूपीआई आईडी दी है वहां पर एक पेमेंट रिक्वेस्ट पहुंचाई गई है। आप अपने मोबाइल से उस पेमेंट को सक्सेसफुल कर लेंगे। इंटरनेट बैंकिंग के माध्यम से करना चाहते हैं नेट बैंकिंग पर आएंगे। एक्सिस बैंक है तो आप एक्सिस बैंक रिटेलर या कॉर्पोरेट का चयन कर सकते हैं। कोई दूसरा बैंक है तो अदर बैंक पर आप क्लिक करेंगे। नेट बैंकिंग पर आप क्लिक करेंगे। यहाँ पर जो भी बैंक है आप यहाँ पर अपना बैंक का नाम सर्च कर सकते हैं। कुछ शॉर्टकट बैंक के नाम ऊपर दिए हुए हैं, इनमें से कोई बैंक है तो उसका चयन करके आप मेक पेमेंट पर क्लिक करके इसका पेमेंट सक्सेसफुल कर लेंगे। जब आपका ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल हो जाता है, यहाँ पर पेमेंट सक्सेसफुल का आपको मैसेज शो हो जाता है। इसका प्रिंट लेने के लिए आप प्रिंट रिसिप्ट पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपका रिसिप्ट डाउनलोड हो चुका है और इस रिसिप्ट में आपको पेमेंट की सारी डिटेल्स दी गई है। आप इस स्लिप का प्रिंट ले सकते हैं और इसे अपने पास सेव करके रख सकते हैं। तो इस प्रकार से आप मध्य प्रदेश का वाटर टैक्स बिल पे कर सकते हैं। होप की जानकारी पसंद आई होगी। इसी प्रकार की वीडियोस देखना पसंद है तो चैनल को भी सब्सक्राइब एवं फॉलो जरूर करें। मुझे दीजिए इजाजत। जय हिंद, वंदे मातरम।